Okay, alright. So last class में हम लोगों ने फजान्स रूल कंप्लीट किया था और फजान्स रूल से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व किए थे। ठीक है, हमने देखा था कि फजान्स रूल बेसिकली क्या बता रहा था, covalent character in ionic compounds. कोई आयनिक कंपाउंड कितना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होल्ड करेगा वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि जो कैटायन है उसकी पोलराइजिंग पावर कितनी है और जो एनायन है उसके अंदर पोलराइजेबिलिटी कितनी है। पोलराइजिंग पावर ऑफ कैटायन दो बातों पर डिपेंड करता था, पहला चार्ज ऑन कैटायन, दूसरा साइज ऑफ कैटायन। जितना ज्यादा चार्ज होगा उतना ज्यादा पोलराइजिंग पावर होगा, जितनी छोटी साइज होगी उतना ज्यादा चार्ज डेंसिटी होगी तो उतना ज्यादा पोलराइजिंग पावर होगा। चार्ज का ज्यादा होना और साइज का छोटा होना पोलराइजिंग पावर को सपोर्ट करता था। पोलराइजेबिलिटी क्या थी? टेंडेंसी और ability of anion to get polarised. Alright, तो एनायन पे जितना ज्यादा चार्ज होता था उतना ज्यादा पोलराइज होता था, या जितनी ज्यादा साइज होती थी इलेक्ट्रॉन उस न्यूक्लियस से उतना दूर होता था, वो इजीली पोलराइज हो जाता था क्योंकि न्यूक्लियस का होल्ड उस पर बहुत ज्यादा नहीं था। ठीक है, फिर अपन ने देखा कि कहीं पे हम जाके कैटायन में चार्ज भी सेम हो रहा था, साइज भी सेम हो रहा था, फंस जा रहे थे। ऐसे में हमने डिफाइन किया तीन तरह के cation, inert gas, non inert gas and pseudo inert gas. आपने कहा नॉन inert गैस का इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा होता है, जेड इफेक्टिव ज्यादा होता है, फिर स्यूडो inert गैस का एंड then inert गैस का। और उसके भी बाद जाके आपने देखा कि अगर साइज चेंज हो रही हो और डी ब्लॉक के एलिमेंट हो टॉप टू बॉटम है तो जेड इफेक्टिव बढ़ता है। तीन के तरह के क्वेश्चन वहाँ सॉल्व किए थे। नाउ फजान्स रूल के बेसिस पे ही कुछ चीजों को और आप डिफाइन कर सकते हैं। ऑलराइट, या फिर आप ये बोल सकते हैं एप्लीकेशन ऑफ फजान्स रूल। ठीक है, तो हेडिंग डाल लीजिए आप लोग आज, some important properties, some important properties explained by Fajans rule. Fajans rule से कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है जो कि एक्सप्लेन करी जाएँगी। क्या है, बहुत ही सिंपल सी है, सुनने की कोशिश करिए ध्यान से, सब समझ में आ जाएगा आपको। तो जरा सोचो, कुछ कुछ बातों को मैं रिपीट कर रहा हूं। पोलराइजिंग पावर, पोलराइजिंग पावर जितना ज्यादा होगा, पोलराइजिंग पावर किसके रिस्पेक्ट में डिफाइन होता है? कैटायन के रिस्पेक्ट में। <clears throat> और पोलराइजेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी, पोलराइजेबिलिटी ये किसके रिस्पेक्ट में डिफाइन होता है? एनायन के रिस्पेक्ट। जितना ज्यादा पोलराइजिंग पावर होगा और जितनी ज्यादा पोलराइजेबिलिटी होगी, क्या लगता है कोवेलेंट कैरेक्टर क्या होगा बेटा?
कोवेलेंट कैरेक्टर उतना उतना ज्यादा होगा और आयोनिक कैरेक्टर उतना ही कम होगा।
ज्यादा होगा।
अब वो कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हैं जिनको आप इनके बेसिस पे एक्सप्लेन कर सकते हैं? ऑलराइट, तो खुद ही सोचिए, ये अगर ऐसा है तो बताइए पोलैरिटी बढ़ेगी या घटेगी? सोच के बताना, पोलैरिटी बढ़ेगी या घटेगी? पोलैरिटी
घटेगी।
क्यों? क्योंकि चार्ज चार्ज कम हो रहा है, चार्ज कम हो रहा है, चार्ज पोलराइज हो रहा है, बीच में आने की कोशिश कर रहा है, तो पोलैरिटी घटेगी। और पोलैरिटी घटेगी तो बताओ बेटा डाइपोल मोमेंट पे क्या असर आएगा?
कम हो जाएगा।
यस, डाइपोल मोमेंट कम होगा। यानी जैसे जैसे कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ेगा वैसे वैसे डाइपोल मोमेंट कम होना शुरू हो जाएगा। बोलो आया ना? बोल दो बेटा। दूसरा, अगर कोई कंपाउंड, अच्छा ये बताओ पहले ज्यादा पोलर था, जब पोलराइजिंग पावर बढ़ जाएगा, पोलराइजेबिलिटी बढ़ जाएगी तो इलेक्ट्रॉन बीच में आएगा, चार्ज कम होगा, चार्ज कम होगा तो धीरे धीरे ये पोलर किसकी तरफ शिफ्ट हो रहा है? नॉन पोलर की तरफ। हाँ है ना? इलेक्ट्रॉन को बीच में लाने की कोशिश हो रही है। तो सॉल्युबिलिटी इन पोलर सॉल्वेंट क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा? सॉल्युबिलिटी,
घटेगा।
सॉल्युबिलिटी इन पोलर सॉल्वेंट वो घटने लगेगा। एक्सेप्ट वाटर बात करते हैं हम लोग, वाटर की कहानी कुछ और होती है, ये घटने लगेगा। ऑलराइट, बोलो यार, सॉल्युबिलिटी। और सॉल्युबिलिटी पोलर सॉल्वेंट में घटेगा तो बढ़ेगा किसमें? बढ़ेगा किसमें बेटा?
Non polar.
yes,
Non polar.
तो solubility in non polar solvent क्या होगा बच्चे? इंक्रीज होगा। ऑलराइट, solubility non polar solvent क्या होगा? बढ़ेगा। अब थोड़ा सा पीछे जाते हैं। आपको याद है ऑक्साइड्स, ऑक्साइड पढ़ा था आपने पीरियोडिक टेबल में? मेटल के ऑक्साइड जो होते हैं they are basic in nature, and non metal के जो ऑक्साइड्स होते हैं they are what?
Acidic in nature.
Acidic.
ये याद है आपको?
Yes sir.
Great. तो एसिडिक ऑक्साइड्स जो होते हैं वो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं। नॉन मेटल बॉन्ड किससे बना रहा है? ऑक्सीजन के साथ। ऑक्सीजन के साथ नॉन, नॉन मेटल, ऑक्सीजन भी नॉन मेटल है और नॉन मेटल के साथ वो बॉन्ड भी बना रहा है। तो नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में बॉन्ड कैसा बनता है? कोवेलेंट या आयनिक?
Covalent.
Covalent.
और मेटल के ऑक्साइड, मेटल और ऑक्साइड यानी नॉन मेटल, मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो क्या बनाते हैं? कोवेलेंट या आयनिक?
Ionic ionic bond.
Ionic.
आयनिक। जितना ज्यादा कंपाउंड आयनिक होगा कह सकते हैं वो उतना ज़्यादा बेसिक होगा।
यस सर कह सकते
Yes sir.
जितना ज़्यादा कंपाउंड पोलर होगा, कोवेलेंट होगा, कह सकते हैं उतना ज़्यादा वो एसिडिक होगा।
यस सर
तो बस नेचर ऑफ एसिडिक ऑक्साइड पे क्या कहना आपका? नेचर ऑफ एसिडिक ऑक्साइड क्या होगा?
ज्यादा होगा।
क्यों? क्योंकि ये कोवेलेंट होते हैं,
यस सर
कोवेलेंट ऑक्साइड्स होते हैं, और कोवेलेंट नेचर जितना ज्यादा बढ़ेगा एसिडिक ऑक्साइड का पावर स्ट्रेंथ भी उतनी ज्यादा बढ़ेगी, नेचर जो होगा उतना ज्यादा वो एसिडिक होना लग शुरू हो जाएगा। बोल दो यार। And nature of basic oxide क्या होगा बेटा? Nature of
कम हो जाएगा।
basic oxide, basic, basic oxide क्या होते हैं? आयनिक होते हैं, आयनिक ऑक्साइड्स होते हैं। और आपको पता है पोलराइजिंग पावर ये सब बढ़ेगा तो कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ेगा, आयनिक कैरेक्टर घटेगा, आयनिक कैरेक्टर घटेगा तो बेसिक कैरेक्टर भी घटेगा। ठीक है जी। Last and the most important, सारे इंपॉर्टेंट है वैसे तो, सारे इंपॉर्टेंट है। कलर इन कलर, आपको समझ में कलर कैसे एक्सप्लेन करेगा, बहुत ब्यूटीफुल तरीके से कलर एक्सप्लेन कर देती है थियरी फजांस्की। कैसे मैं आपको बताऊं। जैसे ये मेटल ही तो है, AgF, AgCl, AgBr, AgI, हाँ है ना, बोल दो यार। ये metal, non metal, metal, non metal, metal, non metal, metal, non metal, ये सॉल्ट्स है बेसिकली, याद है ना आपको? तो आपको शायद पता होगा एजीएफ और एजीसीएल जो होते हैं they are white in colour, white होते हैं। एजीबीआर जो होता है बेटा ये होता है पेल येलो कलर का। आपको याद है एजीसीएल की व्हाइट पीपीटी आती है, हाँ?
Yes sir.
और एजीआई जो होता है बेटा ये होता है डार्क येलो, ये कलर याद रहे ना, डार्क येलो कलर का होता है। तो धीरे धीरे आप देखें तो व्हाइट से पेल येलो, पेल येलो से डार्क येलो, धीरे धीरे कलर की इंटेंसिटी क्या हो रही है, कलर इंटेंसिटी क्या हो रही है, कलर इंटेंसिटी बढ़ रही है, हाँ है ना। इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको देता हूं। देखिए ध्यान से, क्या कैटायन हर बार सेम है? क्या कैटायन हर बार सेम है बच्चे?
यस सर
एनायन इस बार क्या है, एनायन थोड़ा छोटा है, एनायन छोटा होगा तो पोलराइज भी थो-, थोड़ा सा कम होगा, कम पोलराइज होगा। ये एनायन थोड़ा बड़ा है, ये थोड़ा ज्यादा पोलराइज होगा, हाँ है ना। ये एनायन थोड़ा और बड़ा है तो पोलराइज और ज्यादा, ये एनायन बहुत बड़ा है, ये बहुत ज्यादा पोलराइज होगा, तो ये पोलराइज होते होते यहाँ आ जाएगा, ये पोलराइज होते होते यहाँ आ जाएगा। ऑलराइट, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। तो बेसिकली है क्या मतलब, कैटायन तो सेम है, कैटायन तो सेम है, एनायन ये हल्का पोलराइज हुआ इतना, ये ज्यादा पोलराइज हुआ और ये बहुत ज्यादा पोलराइज हुआ। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ देखो तो खूब सारी यहाँ पे बीच में आ रही है, एनायन और कैटायन के बीच में खूब सारी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एनायन और कैटायन के बीच में आ रही है। बीच में आने की वजह से इसको हम बोलते हैं कैटायन ने इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचा है। अच्छा, इलेक्ट्रॉन तो आपको पता है इसके न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता है, तो ऐसा तो है नहीं कि यहीं रहेगा, वो तो घूमता रहेगा, तो कभी आएगा कभी चला जाएगा, कभी आएगा कभी चला जाएगा। तो ये खींच के, चूँकि बाउंड्री तो यही है इसकी, बाउंड्री तो इसकी इतनी ही है, लेकिन ये खींच के यहाँ ला रहा है। खींच के यहाँ लाने का मतलब होता है इससे दूर ले आना, दूर ले आने का मतलब इसको एक्साइट करा रहा है ये, दिस इज कॉल्ड एक्साइटेशन। और वापिस से जब यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा, this is called what, de excitation. Excitation and de excitation होगा, एंड ड्यू टू दिस यहाँ से एक फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट निकलेगी, यहाँ से एक फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट निकलेगी, एच न्यू की फ्रीक्वेंसी वाली लाइट निकलेगी। जैसे इस पे लाइट पड़ेगा तो ये ड्रामा, ये कलर दिखाई देने लगेगा, इसीलिए इनकी कलर। अब जितना ज्यादा क्या होगा, पोलराइजेशन होगा, कैटायन फिक्स रख गया तो जितना ज्यादा पोलराइजेबिलिटी होगी एनायन के अंदर उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन बीच में आएगा, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन बीच में आएगा, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन बीच में आएगा, खुद सोच के बताओ क्या होगा, उसके एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन की टेंडेंसी बढ़ेगी, जितना ज्यादा एनर्जी गैप होगा उतना गजब का क्या आएगा बेटा बताओ, कलर आएगा।
एक्साइटेशन
आई बात समझ में? So this is how we explain the colour of ionic compound with according to as, uh, with the help of what, Fajans rule. Fajans rule के थ्रू आप कलर को कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, पोलराइजेशन से, पोलराइजेशन से। I hope it is clear now. Hello,
Yes sir.
Please note करिए। आपको वेबग्योर का तो आइडिया होगा ही, ये वेवलेंथ क्या हो रही है,
बढ़ रही है।
इंक्रीज।
लैम्डा इंक्रीज होता है, और इसके बाद आता है कलरलेस यानी कि व्हाइट कलर।
कलरलेस, ठीक है। लेमडा बढ़ रहा है, लेमडा घटेगा। तो लेमडा बढ़ने का मतलब एनर्जी कम होती है, एनर्जी कम होती है, ठीक है। लेमडा बढ़ने का मतलब क्या होता है? एनर्जी कम होती है,
यस सर।
यानी कम फ्रीक्वेंसी का फोटोन निकल रहा है। कम फ्रीक्वेंसी का फोटोन कम निकल रहा है जब एनर्जी गैप कम होगा। या एनर्जी गैप क्या है? ज्यादा। एनर्जी गैप ज्यादा होगा तो देखो यहाँ से येलो, यहाँ से ब्लू, तो एनर्जी गैप जितना ज्यादा होगा उतना कलर की इंटेंसिटी उतनी अच्छी दिखेगी और उतना डिफरेंट डिफरेंट कलर दिखाई देने लगेगा आपको, हाँ है ना।
हाँ एनर्जी
तो ये दोनों व्हाइट थे क्यों? क्योंकि इसमें पोलराइजेशन ज्यादा नहीं था, तो एक्साइटेशन डिक्साइटेशन से बहुत कम एनर्जी का फोटोन निकल रहा था, तो वो ये व्हाइट कलर की रेंज में आ रहा था, यानी कलरलेस हो रहा था। लेकिन जैसे जैसे आपने क्या किया, गैप को बड़ा किया, वो येलो कलर के येलो वाले उसमें आ गया। इसमें भी येलो में भी आपको पता होगा कई सारी फ्रीक्वेंसी के येलो होते हैं, आया ना, डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ के येलो होते हैं, dark yellow, pale yellow, light yellow, हाँ है ना। तो उसमें जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे कलर की इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। तो वैसे वैसे कलर क्या हो गया, पहले पेल येलो था फिर डार्क येलो। ठीक, I think we, we can not you know exactly comment on colour, but yes we can say one thing कि दो तीन कंपाउंड्स अगर जो दिए हुए हैं तो हम बता सकते हैं कि उनमें से किसका क्या कलर होना चाहिए। इस पे क्वेश्चन बन चुके हैं। जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन दूं, ट्रू एंड फॉल्स का एक क्वेश्चन मैं देता हूं आपको, ठीक है, बताना आपको, बताना ट्रू ये है या फॉल्स है ये स्टेटमेंट। ऑलराइट, आपको मैंने दिया P B F two and P B I two, मैंने दे दिया इसका कलर जो है बेटा ये येलो कलर का है और ये जो है ये वाइट कलर का है, वाइट है। तो आपको बताना है ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, सोच के देखो। अब आपको लगेगा कि ये रटने वाला
फॉल्स।
फॉल्स है।
सवाल है सर, हमें तो याद ही नहीं, आपने पढ़ाया ही नहीं किसका कलर क्या होता है। नहीं, रटने वाला सवाल नहीं। बताइए क्या होगा इसका आंसर?
सर फॉल्स है।
फॉल्स।
फॉल्स है। क्यों?
सर पीबीएफ टू का अगर येलो है तो पीबीआई टू का वाइट नहीं होगा।
हाँ, ये येलो है तो इसका कुछ और कलर होना चाहिए, हाँ है ना,
हाँ इंटेंसिटी ज्यादा होनी चाहिए।
इंटेंसिटी ज्यादा होना चाहिए। हाँ, यहाँ जबकि क्या है, पोल-, हाई पोलराइजेबिलिटी होगी, हाँ है ना,
यस सर।
हाई पोलराइजेबिलिटी होगी। हाई पोलराइजेबिलिटी से एक्चुअली में ऐसा लग रहा है कि कलर को स्विच करा दिया गया, हाँ है ना, कुछ तो बोलो। दूसरा question, H G F two and H G I two, वैसे इसका मैं सीधे इसके बारे में क्या लिखा हुआ है, कह रहा है कि ये कलरलेस है, वही ट्रू एंड फॉल्स।
कलरलेस ये है स्कारलेट रेड। चलो जवाब दो, एक्सप्लेन तो कर ही सकते हैं आप, सही है गलत है। इतना समय लगता है क्या?
सही है सर।
क्यों भाई, ट्रू है?
Yes sir.
What is true? What is true?
क्योंकि आयोडीन की पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होती है तो उसकी इंटेंसिटी भी ज्यादा है इस केस में।
और एक्चुअली मैंने सही कलर भी लिखा हुआ है, एच जी आई टू जो होता है इट इज स्कारलेट रेड, ठीक है। एक और लिखते हैं, बहुत बढ़िया सवाल, important. Z N S, C D S, H G S, सभी के मैं कलर लिख दे रहा हूँ। This is white and this is yellow and this is black. Alright, true और फॉल्स? ट्रू और फॉल्स? मैं आपको हल्का सा एक आइडिया देता हूं। और ये जो मेरे भाई होता है, ये, ये वाइट रीजन होता है इसके इधर, और इसके इधर जो होता है ब्लैक रीजन होता है। ऑलराइट, ये ब्लैक रीजन होता है, इसके इधर ब्लैक और इसके इधर वाइट, और बीच में होता है कलरफुल दुनिया, बीच में कलरफुल दुनिया होती है। चलिए बुद्धि का प्रयोग करिए, बोल दे यार। अच्छा ये रहा, बोलो सही है गलत है? Z N plus two, zinc, cadmium और मरकरी। आपको याद है ना पोलराइजिंग पावर क्या होती है? बढ़ती है। डी ब्लॉक के एलिमेंट है, टॉप टू बॉटम आने से पोलराइजिंग पावर बढ़ेगी। पोलराइजिंग पावर बढ़ेगा, ज्यादा पोलराइज करेगा, ज्यादा पोलराइज करेगा तो यस ज्यादा एनर्जी रिलीज करेगा।
ट्रू। ज्यादा एनर्जी।
तो ये ब्लैक कह रहे हैं, ये येलो कह रहे हैं, ये व्हाइट कह रहे हैं, सही बात है क्या? ट्रू और
Yes sir.
सही है।
False? True
True.
True.
ना बेटा। ये कम एनर्जी, कम एनर्जी का मतलब व्हाइट, कम एनर्जी का मतलब व्हाइट, लो एनर्जी।
थोड़ी ज़्यादा एनर्जी तो कलरफुल और बहुत ज़्यादा एनर्जी तो
ब्लैक.
हाई एनर्जी ब्लैक हो जाएगा। और वही हुआ भी है। जैसे जितना ज़्यादा कोवेलेंट होगा, उतना ज़्यादा क्या हो जाता होता जाएगा। इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी तो ब्लैक हो जाएगा। और ये सही कलर्स भी है सभी। जेडएनएस व्हाइट होता है सीडीएस येलो होता है एचजीएस जो होता है ब्लैक कलर का होता है। सल्फाइड्स कह रहा है कि CuCl and CuBr क्या होगा अगर CuI white है? व्हाइट और बोल सकते हैं आप कलरलेस। तो CuBr और CuCl की क्या स्थिति होगी? क्या कलरफुल होंगे या कलरलेस होंगे? CuCl और CuBr CuCl CuBr colourless होगा या कलरफुल होगा?
कलरलेस होंगे। कलरलेस होने चाहिए।
ये एडवांस में क्वेश्चन आ चुका है। क्या होना चाहिए भाई? जब ये व्हाइट है CuI white है, यानी आयोडीन के अंदर पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा, उसके बाद भी एनर्जी नहीं पहुँच पा रही है कि कहाँ तक जाए वो? कलरफुल रेंज में। तो क्या ये इनमें ज़्यादा पोलराइजेशन होगा? बिल्कुल नहीं।
नो सर.
तो क्या ये पहुँच पाएँगे कलरफुल वाले रेंज में? नहीं। ये क्या होंगे ये भी?
कलरलेस.
ये भी कलरलेस होंगे। I think आप पकड़ लिए पॉइंट को। हाँ ना? क्यों भाई? क्लियर है story
Yes sir.
Well done चलिए नेक्स्ट हेडिंग पे बढ़ते हैं। And our next heading is inert pair effect. ये सब पी ब्लॉक के टॉपिक्स पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना? इनर्ट पी और एस ब्लॉक के कुछ कुछ बातें। inert pair effect या सॉल्ट एनालिसिस की बातें कह सकते हैं। inert pair effect बहुत ही कायदे का सुलझा हुआ और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, खूब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मजा आएगा आपको इसको एक बार में समझ जाएँगे आप। इंटरेस्टिंग टॉपिक है। देखिए पी ब्लॉक के एलिमेंट्स की मैं बात करूँ तो थोड़ा सा है ना ब्रॉड लेवल पे एक तरह से रिवीजन करते हुए भी चलते हैं। बताइए तो बोरॉन फैमिली, बोरॉन होता है, कार्बन बोलो, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, यही लोग होते हैं।
Nitrogen, oxygen,
यहाँ पे हीलियम होता है। बोरॉन के नीचे कौन होता है? एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम। इसके नीचे कौन होता है? सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड। हाँ जी, यहाँ कौन होता है?
phosphorus, arsenic,
Phosphorus, arsenic,
And
antimony, bismuth.
antimony and bismuth.
यहाँ कौन होता है बेटा?
Sulphur, tellurium, titanium and polonium.
Sulphur, selenium, tellurium and polonium. Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, helium, neon, argon, krypton, xenon and radon.
Xenon, radon.
ये कहानी होती है। और आपको बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ से यहाँ तक की कहानी क्या होती है। यहाँ डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं। डी ब्लॉक के एलिमेंट कौन कौन से होते हैं बताओ? Scandium,
Titanium, vanadium,
Titanium, vanadium, chromium, manganese,
titanium, vanadium, चलते चलते आते हैं हम लोग, फिर आता है कॉपर और यहाँ जाता है बेटा जिंक।
zinc,
copper के नीचे कौन आता है? सिल्वर, और सिल्वर के नीचे आता है गोल्ड,
gold,
gold, cadmium, mercury,
इसके नीचे आता है कैडमियम और इसके नीचे आता है mercury.
mercury,
well done. इसके नीचे कौन आता है स्कैंडियम के नीचे? यट्रियम, है ना। फिर इसके उसके नीचे कौन होता है? लेंथेनम, लेंथेनाइड्स। उसके नीचे कौन होता है? एक्टिनाइड्स।
actinide,
titanium के नीचे कौन होता है? जिरकोनियम। जिरकोनियम के नीचे
zirconium,
chromium and hafnium.
कौन होता है?
hafnium,
hafnium. ये, ये कहानी पता है ना आप सभी को? ये डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं रिस्पेक्टफुली, और ये भाई साहब आपके पी ब्लॉक के एलिमेंट। वेल डन। यही बच्चे, ये your D block and this is your what बेटा? P block. आपने पढ़ा था कि जब यहाँ से यहाँ आप एंटर किए थे तो यहाँ से जैसे आप यहाँ से एंटर करते हैं यहाँ तक तो कहानी सही सही चलती रहती है, डी इंट्रोड्यूस नहीं हुआ होता है। गैलियम आते एकदम से डी भर जाता है, वो भी इनर डी, इनर डी भरने की वजह से कॉन्ट्रैक्शन आता है जिसको आपने बोला था ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन। पीरियोडिक टेबल में आपने रिवाइज किया होगा।
Yes, sir.
और ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से आपको याद होगा ऊपर से नीचे साइज बढ़ती है लेकिन एल्यूमिनियम और गैलियम की साइज बराबर हो जाती है। ऊपर से नीचे आयनाइजेशन एनर्जी घटती है लेकिन गैलियम की आयनाइजेशन एनर्जी एल्यूमिनियम से ज्यादा हो जाती है। याद आया कुछ?
Yes, sir.
Transition कौन, पहली बार डी आया। फिर जब आप यहाँ से यहाँ आए तो दूसरी बार डी आया, पर साइज बढ़ी तो इतना ज्यादा, क्योंकि डी एक बार आ चुका है तो इसलिए डी का बहुत भयंकर इन्फ्लुएंस नहीं आ पाया। आया जिस रे, रेगुलर स्टेप से घटना चाहिए उस, उससे बढ़ना चाहिए था साइज को, उस हिसाब से नहीं बढ़ेगा। जिस हिसाब से आपका आयनाइजेशन एनर्जी घटना चाहिए था उस हिसाब से नहीं घटेगा क्योंकि दो बार डी आ गया। लेकिन पहली बार एकदम से जब डी आएगा तो उसका इंपैक्ट खट से दिखाएगा आपको, एकदम से सडन चेंज दिखाई देगा आपको पी और डी का। पी में पी की आपको पता है शील्डिंग पावर ज्यादा होती है, डी की शील्डिंग पावर कम होती है, तो गैप बहुत लंबा दिखाई दिया, एकदम से ऑब्जर्व हो गया। फिर वही डी आया, कोई दिक्कत नहीं। फिर लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे आए, जैसे ही आप यहाँ पे आए तुरंत क्या आ गया?
F, lanthanide contraction.
Lanthanide. F block element. F block के कितने एलिमेंट कहाँ से कहाँ तक होता है कोई बताएगा? कौन होता है यहाँ पे? एटॉमिक नंबर कहाँ से कहाँ तक होता है?
Fifty fifty seven to eight eight
Fifty seven to seventy one.
57 to 71
one
Seventy one.
57 से लेके 71 तक चौदह एलिमेंट यहाँ पे आ जाएँगे। और वो एफ़ ऑर्बिटल आती है जिसको बोलते हैं फोर एफ़ क्या बोलते हैं? फोर एफ़ और जैसे यहाँ पे डी एकदम से आता वैसे यहाँ पे एकदम से एफ़ आ गया। एफ़ की साइज़ और बड़ी, इलेक्ट्रॉन और ज़्यादा, न्यूक्लियस जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन बड़े बड़े होंगे, वैसे वैसे न्यूक्लियस में प्रोटॉन भी बढ़ेगा। उसका इन्फ्लुएंस भी इलेक्ट्रॉन के लिए बढ़ेगा। तो अंदर का जो इलेक्ट्रॉन फोर एफ़ में बढ़ेगा, फोर एफ़ में फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन, वो उसको होल्ड फोर्टीन इलेक्ट्रॉन वो उसको होल्ड नहीं कर पाएगा। स्क्रीनिंग पावर बहुत कम होती है साइज़ ज़्यादा होने की वजह से। तो ये पावर सीधे चली जाती है आगे तक और अट्रैक्ट बहुत तेज़ी से करता है। तो जैसे आप घूमते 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 यहाँ पे आते हैं, वैसे ही इन इन लोगों पे, इन तीनों पे, स्पेशली इन तीनों पे, इन तीनों पे बहुत भयंकर इफ़ेक्ट दिखाई देता है। किसका? बोलो। कॉन्ट्रैक्शन का, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन का। लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे बहुत गजब का रोल प्ले करता है। इसका रीजन आप दे सकते हैं क्या? Due to weak shielding of what?
F और
4f subshell, 4f subshell, 4f subshell क्या होगा? लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन होगा। लेंथेनॉइड की वजह से कॉन्ट्रैक्शन होगा, जेड इफ़ेक्टिव बहुत ज़्यादा होगा। जेड इफ़ेक्टिव क्या हो जाता है? बहुत ज़्यादा हो जाएगा। जेड इफ़ेक्टिव बहुत ज़्यादा होगा और जेड इफ़ेक्टिव बहुत ज़्यादा होने की वजह से, इफ़ेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बहुत ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा बोलो? वो खींचेगा इलेक्ट्रॉन को, खींचेगा तो उसके इलेक्ट्रॉन को निकालना आसान होगा या मुश्किल होगा? बोलो यार।
मुश्किल होगा।
बहुत मुश्किल होगा भाई, बहुत मुश्किल होगा। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, इनके ऑक्सीडेशन स्टेट क्या क्या होते हैं, आप मुझे बताएँगे?
वन थ्री होता।
ऑक्सीडेशन स्टेट, एक इलेक्ट्रॉन जाता, कोवैलेंसी आपको याद होगा वन थ्री, तो इसका प्लस वन भी हो सकता है और प्लस थ्री भी हो सकता है। Plus one plus three, plus one plus three, plus one plus three, plus one, सभी के प्लस वन प्लस थ्री होंगे, बोलो हाँ या ना?
यस सर
कार्बन के केस में क्या सीन सेट होता है बताओ?
टू और फोर होता।
तो प्लस टू कोवैलेंसी हो सकती है, आ, दो इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, चार भी जा सकते हैं, plus four, plus two, plus four, plus two, plus four, plus two, plus four, plus two and plus four. ठीक है जी। सिमिलरली नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की कोवैलेंसी भले ही क्या होती है,
सर हाँ प्लस थ्री अच्छा थ्री होती सॉरी हाँ।
लेकिन थ्री होती है, लेकिन लेकिन ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव हो सकता है नाइट्रोजन का, याद रखो एच एन ओ थ्री में कोवेलेंट बॉन्ड माना जाता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड माना जाता है वो, तो प्लस थ्री भी हो सकता है और कोवेलेंसी थ्री होगी, कोवेलेंसी फाइव नहीं हो सकती।
हाँ। यस सर हो सकता है हाँ।
लेकिन एच एन ओ थ्री एक मॉलिक्यूल है, आपको पता होगा।
इसमें इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है इसकी, बोलो?
प्लस फाइव होती है।
प्लस फाइव होती है कि minus two plus two minus minus plus one minus one plus one, sorry sorry H N O three है ना, वेट, यहाँ ऑक्सीजन आ जाएगा, minus one plus one, minus two plus two minus two plus two, तो plus two plus two plus one, तो प्लस फाइव हो गया। ठीक है जी, आइए आगे बढ़ते हैं। तो प्लस फाइव, इसका भी क्या होगा, plus three and plus five, plus three and plus five, plus three and plus five, plus three and plus five. यहाँ तक कहानी बहुत कायदे से चल रही थी। तो यूजुअली क्या होता है, मेटल्स जो होते हैं ना, ये नॉन मेटल्स होते हैं, ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में ज्यादा स्टेबल होते हैं। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट बनाना चाहते हैं अपना, क्योंकि जैसे ये इलेक्ट्रॉन दे देगा ये सारा का सारा, तो ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेता है और स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। बोलो हाँ या ना? तो जब आप स्टेबिलिटी की बात करें तो ये प्लस वन में ज्यादा स्टेबल होगा या प्लस थ्री में, तो क्या बोलेंगे, प्लस थ्री में।
प्लस थ्री में।
ये भी प्लस थ्री में, प्लस थ्री में, प्लस थ्री में। लेकिन जैसे ही आप थैलियम पे जंप करेंगे, थैलियम पे भयंकर लगेगा लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन लगने की वजह से वो प्लस थ्री में जाना तो चाहेगा, बट जा नहीं पाएगा मेरे भाई। क्यों नहीं जा पाएगा? क्योंकि एफ ऑर्बिटल का कॉन्ट्रैक्शन बहुत भयंकर लगेगा, बहुत भयंकर लगेगा, तीन इलेक्ट्रॉन निकालना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। ऐसा नहीं है निकाल नहीं सकते, निकाल सकते हैं हम, निकाल तो लोगे, लेकिन आपको बहुत ज्यादा एनर्जी देनी पड़ जाएगी। रिजल्टेंट जो होगा पता चलेगा कि आपने ज्यादा दे दी, निकला कम, तो स्टेबिलिटी बहुत कम हो गई। तो ये जो होता है ये प्लस वन में स्टेबल होता है। किसमें स्टेबल होता है बोलो? प्लस वन में। ऐसे ही यहाँ पे देखें तो प्लस फोर ज्यादा स्टेबल होगा, प्लस फोर ज्यादा स्टेबल होगा, प्लस फोर ज्यादा स्टेबल होगा, प्लस फोर, लेकिन जैसे ही लेड पे आएँगे plus two, reason will be same. यहाँ प्लस फाइव स्टेबल होगा, plus five, plus five, plus five, लेकिन जैसे ही आएँगे यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, प्लस थ्री। ये तीन लोग ड्रामा कर देते हैं, थैलियम, लेड और थैलियम, लेड एंड what बेटा, बिस्मथ। ये तीन कंपाउंड जबरदस्त तरीके से इनके अंदर ये इंपैक्ट दिखाई देता है, और ये इंपैक्ट आने की वजह से ही इनका ऑक्सीडेशन स्टेट, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन आने की वजह से ही इनका ऑक्सीडेशन स्टेट मैक्सिमम वाला नहीं, मिनिमम वाला ज्यादा स्टेबल होता है। तो ये क-, कैसा रहना पसंद करेंगे, मैक्सिमम में या मिनिमम में? बोलो यार, मैक्सिमम में या मिनिमम में? डेफिनेटली मिनिमम में। अगर आप थैलियम की बात करें, एटॉमिक नंबर 81 होता है, कॉन्फ़िगरेशन की बात करें आप, तो आपको याद होगा S, S P, S P, S D P, S D P, S F D P, S F D P, S F D P, है ना। तो यहाँ होगा one two two three three four three four five four five six four five six seven. Alright, दो इलेक्ट्रॉन, दो दो, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे दो हो जाएगा बेटा, यहाँ पे छह हो जाएगा, यहाँ दो, यहाँ छह, दो, दस, छह, दो, ten, six, two, fourteen, ten. अब मुझे बताएँगे कितने इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं? अच्छा, I think P में वन जाएगा, पी में एक ही जाएगा। क्यों भाई, सही है? यही कॉन्फ़िगरेशन था ना हेलियम का। आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन जो देखोगे, आउटर मोस्ट शेल कौन सी? आउटर मोस्ट शेल क्या आउटर मोस्ट शेल ये है बेटा? जल्दी बता दो। I think seven तक जाएगा क्या? गिन लेते हैं। दस इलेक्ट्रॉन, बीस, तीस, forty, forty and forty eight, fifty four, fifty six, fifty six और सिक्सटी, सेवेंटी, एटी, नहीं सही है, सही है बेटा, ओके।
सही है सर। Yes sir.
तो यार देखो, जब तुम इलेक्ट्रॉन निकालने जाओगे तो पहले इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल कौन सी है? सिक्स वाली। तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से निकलेगा? यहाँ से। तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। अगर थैलियम प्लस वन के कॉन्फ़िगरेशन लिखे आप तो इससे तो इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, यहाँ से ये जीरो हो जाएगा, सिक्स पी से पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा। फिर निकालोगे सिक्स एस से। अब ये सिक्स एस का इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि सिक्स एस से पहले आएगा। भाई ये तो बिफोर कॉन्फ़िगरेशन होता है ना, जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देते हैं तो इसको बाहर लिख देते हैं, इन दोनों को अंदर लिखते हैं। तो फोर एफ आ चुकी होगी एंड फाइव डी आ चुका होगा। फोर एफ की शील्डिंग बहुत ही वीक होती है, फाइव डी की शील्डिंग वीक तो होती है, लेकिन फोर एफ की और वीक होगी, और वीक होने की वजह से ये न्यूक्लियस के अट्रैक्शन को फोर एफ का इलेक्ट्रॉन होल्ड नहीं कर पाएगा। तो न्यूक्लियस बहुत स्ट्रांगली किसको होल्ड करेगा? सिक्स एस टू के इलेक्ट्रॉन को। और इस इलेक्ट्रॉन को निकाल पाना बहुत ही मुश्किल होगा, हाँ या ना? Tightly holded by nucleus, nucleus के द्वारा बहुत टाइटली होल्ड किया गया होगा ये, सोच के देखो यार, हम्म, बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड की वजह से इसका ये दोनों इलेक्ट्रॉन निकल नहीं पाएगा। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन निकल नहीं पाएगा, इसका मतलब दोनों इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के लिए अवेलेबल नहीं है, यानी इन दोनों इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या आ गया? इनर्टनेस आ गया, रिएक्ट करने के लिए नहीं रेडी है, ये इनर्ट हो गए। अब ये इलेक्ट्रॉन किसी काम के नहीं है।
और पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इनर्ट हुआ है, that's why we call it inert pair effect. Because of these two electron, these two electron are present in valence shell, but they do not take part in phenomena of bonding. The reason why? These electrons are strongly holded by what? Nucleus.
Nucleus.
So these two electrons are what? Inert. Because of these two electrons, because of inertness of these two electron, हम कह सकते हैं इस सिस्टम के ऊपर क्या लग गया, क्यों ऐसा हो रहा है? Because of this phenomena is called what? Inert pair effect. Who is responsible for inert pair effect? Inner d orbital, inner f orbital, 4f, यानी lanthanoid contraction is responsible for inert pair effect. All right, hello. I hope आपको समझ में आ गया कि what is inert pair effect. नहीं आया तो पूछिए जल्दी से। तो inert pair effect पूछेगा कौन से कहाँ पे दिखाई देता है, तो क्या बोलोगे? पी ब्लॉक में। किस किस ग्रुप में? तो बेसिकली ये कौन सा ग्रुप है? Thirteenth group, Fourteenth group and fifteenth group में।
Thirteen, fourteen, fifteen.
इन लार्जली इन पे दिखाई देता है। जैसे जैसे आप आगे जाएँगे वैसे वैसे क्या होता जाएगा, दूरी बढ़ती जाएगी और पी में और इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएँगे, तो उसकी शील्डिंग बढ़ती जाती है, थोड़ा कम इफेक्ट कम होने लगता है। तो inert pair effect कहाँ दिखाई देता है? पी ब्लॉक में। पी ब्लॉक में मेनली किन किन ग्रुप्स में? Thirteen, fourteen, boron, carbon and nitrogen family में। तो जो वो भी कब है? सबसे लास्ट वाले में, सबसे लास्ट वाले में दिखाई देगा, सबसे लास्ट वाले में दिखाई देगा, सबसे लास्ट वाले में। उनके एलिमेंट्स क्या हो जाएँगे बेटा? लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट वाले ज्यादा स्टेबल होंगे। कुछ तो बोलो, lower Oxidation state वाले ज्यादा स्टेबल होंगे।
Yes, sir.
नोट कर लिया क्या? जल्दी फिनिश करो, नोट करिए। अब इसको डायग्राम से बना के मैं दिखा नहीं रहा हूँ, लास्ट क्लास में क्योंकि दिखाया था मैंने जब आपको नॉन इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन पढ़ाया था, तो याद है? अच्छा, हम इसको inert pair effect क्यों बोलते हैं वो आपको समझ में आई है क्या होगा? हाँ भाई चलिए, तो अगर जो स्टेबिलिटी, मैं अब इसको थोड़ा समअप कर देता हूँ। स्टेबिलिटी की बात करें, inert pair effect तो आप कहेंगे क्या, अ, जैसे thallium plus one and thallium plus three है ना, lead plus two, lead plus four, Bismuth plus three and bismuth plus five. ऐसे आप मरकरी की बात करें, मरकरी और mercury plus two, mercury, mercury आपको पता होगा मरकरी क्या था, यहाँ मरकरी कहाँ है बेटा, ये रहा मरकरी, तो इस पे भी इसका इंपैक्ट आएगा वैसे लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का, हाँ है ना, तो इसका भी फोर एस टू वाला इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इनर्ट होगा, हाँ है ना, बस ऐसे ही इन जनरल। तो बताओ अब ये बताओ इन दोनों में स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, प्लस वन की या प्लस थ्री की? Plus One,
Plus one.
Plus one.
Plus one. तो अगर जो कहीं पे थैलियम प्लस थ्री में दिखाई दे रहा है आपको, तो वो तुरंत अपने आप को क्या चाहेगा, कहाँ कन्वर्ट कर ले, प्लस वन में।
Plus one.
Plus one.
कहीं लेड प्लस फोर दिखाई देगा प्लस टू में जाने की कोशिश करेगा, प्लस फाइव दिखाएगा, मरकरी प्लस टू दिखाई देगा तो मरकरी नॉर्मल मरकरी में जाना चाहेगा। Alright, mercury normal Mercury में जाना चाहेगा।
Yes sir.
इसीलिए बोलते हैं मरकरी जो होता है यूजुअली देखने में ऐसा लगता है कि ये क्या होता है, इसके अंदर टेंडेंसी होती है, इनर्ट होता है मरकरी, इनर्टनेस होती है। इसलिए जब हीट करते हैं किसी मरकरी के कंपाउंड्स को तो टूट के मरकरी मेटल में चला जाता है, नेटिव मेटल में चला जाता है। सिल्वर और गोल्ड भी ऐसे ही होते हैं और प्लेटिनम भी हो सकता है। बेसिकली चार नेटिव मेटल होते हैं जो कोशिश करते हैं कि किसी के साथ ना रहे, अकेले ही रहे। कौन? सिल्वर, गोल्ड, मरकरी, प्लेटिनम। ठीक है, इनकी स्टेबिलिटी याद रखिएगा, इन चारों की स्टेबिलिटी आप भेजे में सेट कर लीजिए अपने। तो यूजुअली अब देखना क्वेश्चन कैसे आते हैं, जेई में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, बहुत प्यार से क्वेश्चन पूछेगा यहाँ पे। अब देखो क्या मैं हर चीज को लॉजिकली थोड़ा करने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत प्यार से क्वेश्चन पूछेगा, आपको समझ में नहीं आएगा कि साला inert पेयर इफेक्ट का क्वेश्चन है। अगर मान लो पीबी प्लस टू है तो पीबी प्लस फोर कहाँ जाना चाहेगा हमेशा, पीबी प्लस टू में दो इलेक्ट्रॉन लेके कहाँ चला जाएगा वो, तुरंत पीबी प्लस टू में चला जाएगा। तो ये कैसा एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है या रिड्यूसिंग एजेंट है? खुद क्या हुआ, खुद क्या हो रहा है, रिड्यूस।
Reduce.
जो रिड्यूस हो सामने वाले क्या कराएगा, ऑक्सीडाइज।
Oxidized.
Oxidize.
कौन सा होगा ये, ये क्या है,
Oxidizing
Oxidizing agent.
Good oxidising agent, हाँ या ना? ये तुरंत इसमें जाना चाहेगा, बोलो हाँ या ना? तो लेड के सारे कंपाउंड जो होंगे, लेड के सारे कंपाउंड जो होंगे बेटा, जैसे कि लेड कम, पीबी लेड कंपाउंड्स कौन से, पीबीओ टू, सोचो पीबीओ टू में लेड पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है लेड की, Plus four,
plus four.
Plus four.
रहना चाहेगा प्लस फोर में?
No sir.
बिल्कुल नहीं। PbClO three whole four, PbClO three whole four बताओ, या सीएलओ फोर ले लो, जो भी ले लो, यहाँ पे एक नेगेटिव होता है, एक माइनस होता, चार बार है तो चार माइनस, तो यहाँ पे चार प्लस, हाँ है ना? रहना चाहेगा नहीं, बिल्कुल नहीं।
No sir.
Mixed oxide ले लो लेड का, पीबी थ्री ओ फोर, आपको पता है पीबी थ्री ओ फोर कैसा होता है, two times PbO plus PB two O three में, सॉरी PbO2 में। ऑलराइट, ऐसा इस पे प्लस टू होगा और इस पे प्लस फोर होता है, तो प्लस फोर वाला अनस्टेबल होगा। तो ये सारे के सारे क्या होंगे बताओ? सारे प्लस फोर में अगर जो होंगे तो ये किसकी तरह बिहेव करेंगे? बोलो यार।
ऑक्सीडाइजिंग
स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह तुरंत कन्वर्ट हो जाएँगे, हाँ या ना? अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँ स्टेबिलिटी का, बताओ ऑक्साइड्स की स्टेबिलिटी पीबीओ और PbO2 में कौन ज्यादा स्टेबल है? क्या जवाब होगा तुम्हारा?
पीबीओ।
पीबीओ। क्यों? प्लस टू में है, ये प्लस फोर में। रीजन क्या दोगे? Inert pair.
inert
Effect.
बेटा समझ में नहीं आ रहा है?
आर
आ रहा है इजीली। ऐसे ही सिर्फ लेड के साथ कहानी नहीं होगी, और कहानी किसके साथ भी हो सकती है? सेम कहानी किसके साथ होगी बोलो?
थैलियम बिस्मथ।
थैलियम और बिस्मथ के साथ।
यस, वो सब भी किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे बेटा? सेम कहानी रिपीट होगी किसके साथ? बिस्मथ के साथ। बिस्मथ प्लस फाइव में होगा तो दो इलेक्ट्रॉन लेके किसमें चला जाएगा? बिस्मथ प्लस थ्री में। ये किसकी तरह बिहेव करेगा? एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। ऐसे ही कौन होगा? लेड, लेड हो गया, थैलियम, थैलियम प्लस थ्री में होगा तो दो इलेक्ट्रॉन लेके कहाँ भाग जाएगा? थैलियम प्लस वन में। तो ये दोनों किसकी तरह बिहेव करेंगे? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेंगे, क्योंकि ये क्या होते हैं? रिलेटिवली अनस्टेबल होते हैं। ये रिलेटिवली क्या होते हैं बेटा? स्टेबल होते हैं। अब यही ज्ञान को लेते हुए हम लोग कुछ क्वेश्चन फ्रेम करेंगे। इन्हीं ज्ञान के बेसिस पे कुछ क्वेश्चन फ्रेम करने वाले हैं। आप रेडी हैं? इसको नोट करिए, फिर क्वेश्चन को प्रोसीड करते हैं हम लोग। हो गया भाई? चलिए, तो अगला सवाल मेरा ये है आपसे, एक क्वेश्चन पूछता है, explain why PbI4 does not exist. Explain करिए कि PbI4 exist नहीं, क्यों नहीं करता है? PbI4 exist क्यों नहीं करेगा? एक्सप्लेन करिए इस बात। तो बहुत ही सिंपल, यस, बहुत ही सिंपल सी कहानी है कि ये PbI4 में अगर जो आप देखें ध्यान से तो ये प्लस फोर में है।
प्लस फोर नहीं है।
अब मैं जो बातें बताने जा रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनिए। इसमें क्या होता है कि ये लेड है, लेड है प्लस फोर में और चार बार आयोडीन है और आयोडीन है माइनस वन में। देखिए यहाँ पे बहुत ध्यान से समझे तो आपको पता होगा आयोडीन का रिडक्शन पोटेंशियल बहुत जबरदस्त होता है, सॉरी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बहुत आई माइनस का, I minus has very high tendency to lose it, its electron. ये तुरंत क्या हो जाता है बेटा, ये तुरंत क्या हो जाता है, ऑक्सीडाइज।
Oxidize.
और ये रिड्यूस होने के लिए बहुत बे-, बेसब्री से इंतजार कर रहा है कि मुझे कोई इलेक्ट्रॉन दे दे अपना, हाँ है ना।
Yes sir.
सी, आपके सिर्फ पैसे लेने की इच्छा से मात्र पैसे नहीं मिल जाते, जिससे आपको पैसे लेने हैं उसको पैसे देने की भी इच्छा होनी चाहिए, हाँ है ना। आपकी बहुत भयंकर इच्छा है कि नहीं मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे चाहिए, लेकिन जो देने वाला वो तैयार ही नहीं है, तो क्या पॉसिबिलिटी, क्या ये प्रोसेस कंप्लीट हो पाएगा? नहीं। लेकिन अगर देने वाला भी तैयार है और लेने वाला भी बहुत भयंकर तैयार है, तो क्या ये, ये प्रोसेस यहाँ पे ये एग्जिस्ट कर पाएगा, यहाँ रुक पाएगा? ना ना बाबा, कोई सवाल ही नहीं होता है। ये क्या है? स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट। ये क्या है? स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये दोनों कभी भी यहाँ पे रुक नहीं पाएँगे, तुरंत खट से इसको दो इलेक्ट्रॉन दे देगा और ये किसमें चला जाएगा बोलो? पीबी आई टू में। और दो इलेक्ट्रॉन, दो ही एटम बस इलेक्ट्रॉन देंगे इसको, बाकी दो आई माइनस के फॉर्म में रहेंगे। दो इलेक्ट्रॉन लेने के बाद पीबी प्लस टू जाएगा और पीबी आई टू बनाएगा। और दो एटम जो इलेक्ट्रॉन दे के, दे रखे हैं वो आई आई में और आई टू बना देंगे। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
इसका डेल्टा जी पता है नेगेटिव होगा। नेगेटिव का मतलब समझते हो प्रोसेस कैसी होगी?
Spontaneous.
Spontaneous.
Spontaneous, खटाक से हो जाएगी प्रोसेस। कुछ तो बोलो, हम्म, समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
तो जैसे ही हमने कहा कि ये एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो क्या अगला सवाल है मेरा, क्या PbBr4 and PbI4 exist करेगा या नहीं करेगा? क्या ये भी एग्जिस्ट नहीं करेगा? सॉरी I four लिख दिया मैंने। PbBr4 and PbCl4, क्या ये भी एग्जिस्ट नहीं करेंगे?
तो मेरे भाई ये एग्जिस्ट करते, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको इसका जवाब दे दिया था इस सवाल का कि इसकी घोर इच्छा है कि इसको इलेक्ट्रॉन मिल जाए, पर देने वाले की इच्छा नहीं है भाई। ब्रोमीन और क्लोरीन की इतनी तीव्र इच्छा नहीं होती कि इलेक्ट्रॉन अपना दे दे वो, तो दे एग्जिस्ट, दे एग्जिस्ट। और अगर ये एग्जिस्ट कर जाएँगे तो हम इनको प्लस फोर में पा जाएँगे। लेकिन मेरे भाई, लेकिन इनको अगर जो आपने PbBr4 को थोड़ा सा वार्म किया, थोड़ा सा वार्म किया, हल्का सा हीट कर दिया, हल्का सा गर्म किया, तो गर्म करने से, हीट करने से आपको पता है टेम्परेचर बढ़ाने से रिडक्शन पावर बढ़ता है घटता है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बढ़ जाता है ना टेम्परेचर से, तो टेम्परेचर बढ़ाने से रिडक्शन पोटेंशियल बढ़ जाएगा इसका, रिडक्शन पोटेंशियल बढ़ेगा तो खट से ब्रोमीन इसको इलेक्ट्रॉन पकड़ा देगा और ये चला जाएगा कहाँ पे बेटा, PbBr2 plus Br2 में। लेकिन क्या PbCl4 भी वार्म करने से काम चल जा, चला देगा? नहीं, तो इसको थोड़ा सा हीट करना पड़ेगा, इसको हीट करना पड़ेगा, वार्म नहीं, हीट करना पड़ेगा। हीट करने से ये भी टूट जाएगा PbCl2 में और Cl2 में, PbCl2 में और Cl2 में। और एक नालायक फ्रीली एग्जिस्ट कर जाता है PbF4, ये एग्जिस्ट कर जाएगा। इसका रीजन आप दे सकते हैं, बताइए क्या होगा इसका रीजन, क्योंकि ये कंपाउंड क्या होगा, this compound will be ionic, इसीलिए एग्जिस्ट कर जाएगा। ये सब कोवेलेंट है, this compound will be ionic, इसीलिए क्या कर जाएगा, आपको पता ही है फ्लोरीन बापों का बाप है, इलेक्ट्रॉन देने में नहीं लेने में विश्वास रखता है, हाँ है ना।
Yes sir.
यस।
तो इनकी मजबूरी है भैया, ये कहेंगे कोई बात नहीं, अब तो फंस गए, फ्लोरीन के साथ फंस गया तो अब रहना ही पड़ेगा ऐसे ही। एस एन इवन टिन भी आ गया, टिन कहाँ है, यहाँ पे है ना, ये देखो इसी के जस्ट ऊपर, ये भी एस एन एफ फोर, ये भी आयनिक होगा। खैर ये तो ऐसे भी प्लस फोर में रहना ही चाहता है, इसके लिए तो गुड न्यूज है। तो लेड के कंपाउंड्स मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किए बच्चे। अगला क्वेश्चन, सब क्वेश्चन है जो कहीं ना कहीं या तो आए हुए हैं या तो आने की पूरी गुंजाइश है इनकी, सब पी ब्लॉक के क्वेश्चन है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहते, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कहते हैं T L I three does not exist with I minus Y I minus क्या एग्जिस्ट क्यों नहीं करता? एक्सप्लेन करो। सबका एक्सप्लेनेशन बिल्कुल वही वही घिसा पिटा है inert पेयर effect कुछ नया नहीं आने वाला है। अगर जो आपने कह दिया कि भैया तुम जो है आई माइनस क्या एग्जिस्ट करो तो इस पे प्लस थ्री होना पड़ेगा। हाँ या ना? और प्लस थ्री आपको पता ही है तबाही मचा देता है, कुछ तो बोलो। तो ये क्या करेगा, अगर जब आप इस तरह से इसको ज़बरदस्ती करोगे तो ये प्लस थ्री वाला इस तीन आयोडीन से सौदा कर लेगा। क्योंकि आपको ये बात पता है कि ये मॉलिक्यूल जो है, ये रिड्यूसिंग एजेंट है और ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और वो भी अच्छे खासे वाला। ये तुरंत इसको इलेक्ट्रॉन पकड़ा देगा टी एल प्लस वन में चला जाएगा और ये बनेगा T L I plus I two T L I plus what बेटा? आई टू ये बना देगा और यहाँ पे माइनस वन यहाँ प्लस वन आएगा। इसलिए ये माइनस वन के साथ एग्जिस्ट नहीं करता। बट मैं आपको बहुत एक अच्छी न्यूज़ देता हूँ। But T L I three exist ये एग्जिस्ट कर जाता है। ये एग्जिस्ट करता है। आप सोचोगे सर दो तरह की बातें कर रहे हो आप, कभी कह रहे हो करता है, कभी कह रहे हो नहीं करता है। देखो, कर जाएगा, लेकिन तब जब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन हो, और वो आपका दिमाग कह रहा सर हो ही नहीं सकता प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि आयोडीन है। तो मेरे भाई ये आयोडीन जो है ना, ये अपने साथ कुछ समझौता कर ले तो काम चल जाएगा। तो ये समझौता करने के लिए तैयार हो जाता है, टीएल प्लस वन में होता है, और ये आई जो है ना, ये I three minus के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है।
I three minus
किस फॉर्म में? I three minus.
I three minus.
और ये I three minus होने की वजह से this compounds exist. T L I three बोलेगा एग्जिस्ट करेगा कि नहीं? फ्रीली बोलेगा तो बोलेंगे करेगा, लेकिन थैलियम पे प्लस वन ऑक्सीडेशन होगी और I three minus के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। अगला सवाल पूछेगा, क्या T L I three exist करता है आई माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट के साथ? तो आपका जवाब क्या होगा फिर? बिल्कुल नहीं, नहीं करता है। आई माइनस के साथ एग्जिस्ट नहीं करेगा, I three पे माइनस वन के साथ एग्जिस्ट करेगा। बोलेगा I three I minus one exist क्यों नहीं करता बताओ, तो रीजन क्या दे दोगे? Inert pair effect.
No pair effect.
क्या दे देंगे रीजन? Inert pair effect. कुछ तो बोल दो यार, समझ में आ रहा है कुछ? हवा लग रही है मैं क्या बातें कर रहा हूँ?
Yes sir.
ठीक है, ऐसे एक क्वेश्चन और पूछ देगा आपसे, बोलेगा भैया D I I five does not exist, Explain, explain करें। तो क्या एक्सप्लेन करने की जरूरत है अभी भी? समझ गया रीजन? सबका रीजन वही है।
Inert
Bismuth plus five, five I minus से रिएक्ट करेगा और बना लेगा बी आई, आई थ्री में एग्जिस्ट करेगा ये, और आई टू निकल जाएगा, ये आ जाएगा। रीजन क्या है? Inert pair effect. Reason क्या है भाई? Inert pair effect. Please note करें सारे क्वेश्चंस। एक question most most important, HgCl2 and SnCl2 does not exist together. Explain. HgCl2, HgCl2 और SnCl2 एक साथ एग्जिस्ट नहीं करते हैं, क्यों भाई? इसको एक्सप्लेन करिए। तो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था मरकरी को कभी मौका मिलेगा तो जीरो में रहना चाहेगा as compare to plus two, हाँ या ना? और थोड़ा और पहले जाइए तो एस एन कार्बन फैमिली का है जो कि प्लस टू और प्लस फोर में दोनों ऑप्शन पाएगा, तो कहाँ भाग जाने की उम्मीद में रहेगा? प्लस फोर में। कुछ तो बोल दो, प्लस फोर में जाने की कोशिश करेगा। अब आपके पास क्या है? आपके पास है HgCl2 और SnCl2 साथ साथ, ये प्लस टू में है और ये भी प्लस टू में है। सोच समझ के जवाब दें, क्या होगा? ये कोशिश करेगा जीरो में चला जाए। जीरो में कब जाएगा? इलेक्ट्रॉन लेके। इलेक्ट्रॉन लेगा यानी रिड्यूस होगा, रिड्यूस होगा यानी कौन सा एजेंट होगा? ऑक्सीडाइज।
oxidizing
ये प्लस टू है, ये चाहता है मैं प्लस फोर में चला जाऊं, कैसे जाएगा? इलेक्ट्रॉन दे के। इलेक्ट्रॉन देगा तो सामने वाले क्या कराएगा? ऑक्सीडाइज, सॉरी रिड्यूस कराएगा। तो ये कौन सा एजेंट? ये दोनों आपस में रिएक्ट कर जाते हैं मेरे भाई, और बन जाता है मरकरी अलग से, और ये बन जाता है S N C L four. ये चला गया प्लस फोर में, ये चला गया जीरो, तुरंत ये बन जाता है। इसीलिए दोनों एक साथ एग्जिस्ट नहीं करते हैं। अगर दोनों को बनाना है तो अलग अलग रखिए। जैसे ही आप साथ रखेंगे, एक कौन सी रिएक्शन हो जाएगी इन दोनों के बीच में? रेडॉक्स रिएक्शन।
redox.
Rocks.
बहुत प्यारा क्वेश्चन, प्लीज नोट करें।
हाँ भाई सही है, चल रिलैक्स, आगे बढ़ते हैं। एक डेटा और मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ये जो आपको पता ही है, खैर डेटा शेयर करने की क्या जरूरत है। F E plus three and C U plus two, आपको पता है कॉपर प्लस वन में जब होता है ना तो एक, एक इलेक्ट्रॉन, कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, four S one three D ten. तो एक इलेक्ट्रॉन निकालना तो ठीक है, लेकिन जब दूसरा निकालते हो तो ना, तो क्या करते हो आप, फुल्ली फील्ड को डिस्टर्ब करते हो, है ना। वो चाहता नहीं कि वो डिस्टर्ब हो। तो कॉपर प्लस वन और प्लस टू में कौन ज्यादा स्टेबल रहना चाहता है, कौन स्टेबल होता है?
Plus one.
Plus one. Plus two सोचेगा कि प्लस वन में आ जाए। ऐसे ही आयरन के साथ है, आपको पता है आयरन की दो ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जिस्ट करती है, प्लस टू और plus three. Plus two में एस से आप इलेक्ट्रॉन निकालते हो और प्लस थ्री में डी से निकालते हो, ज्यादा एनर्जी जरूरत होगी।
Yes sir.
तो ये दोनों ही क्या सोचते हैं कि ये चला जाए प्लस वन में, ये चला जाए प्लस टू में। ऐसे में जाने के लिए दोनों रिड्यूस होना चाह रहे हैं। तो ये दोनों किसकी तरह बिहेव करते हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करते हैं। तो आपसे सवाल पूछता है कि भैया एक्सप्लेन करिए, एक्सप्लेन वाई एफ ई, देखो सी एल थ्री की बात अलग है, सी एल लेन देन की बात चल रही है भाई। F E I three and C U I two does not exist. देखिए अगर जो आपसे पूछे कि क्या F E C L three exist करता है, हाँ करता है। क्या C U C L two exist करता है, बिल्कुल करता है। C U B R two करता है, F E B R two करता है, लेकिन क्या सी यू आई टू करेगा, क्या एफ ई आई टू करेगा? तो कहेंगे नहीं करेगा। उसका रीजन क्या दोगे बताओ? तुम्हें पता है कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अच्छे हैं और आई माइनस क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा है। हाँ या ना भाई? एफ ई प्लस थ्री और थ्री टाइम्स आई पे माइनस, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और ये मेरे भाई रिड्यूसिंग एजेंट, चिपक जाएँगे दोनों आपस में, क्या बना देगा, F E I two plus I, F E I two plus half I two. Check कर लो यार, और ये क्या होगा? ये भी C U plus two plus two times I minus, ये भी क्या बना देगा? C U I plus I two. Balance कर लेना। चार्ज क्या आ गया? प्लस थ्री से प्लस टू, प्लस टू से प्लस वन। ये एग्जिस्ट करते हैं, ये एग्जिस्ट करते हैं मेरे भाई, जल्दी बोलो। तो आप देख रहे हैं कि जो एग्जिस्टेंस नॉन एग्जिस्टेंस का सवाल भी उठ रहा है ना, वो किसके साथ उठ रहा है? वो किसके साथ उठ रहा है? आयोडीन के साथ। बोलो यार, आयोडीन के साथ। आयोडीन बढ़िया बॉन्ड नहीं बना पा रहा है, आयोडीन बढ़िया बॉन्ड नहीं बना पा रहा है। तो आप बोल सकते हैं मोर और लेस कहाँ से शुरू करिए हमने टी एल आई थ्री, तो आपने पता देखा था T L I three I minus के साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। वैसे ही लेड आई फोर के साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, बिस्मथ आई फाइव के साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, आयरन आई थ्री के साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, कॉपर आई टू के साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो ये सारे जो हैं डू नॉट एग्जिस्ट और डज नॉट एग्जिस्ट, ये सब एग्जिस्ट नहीं करेंगे। एक साथ लिख लेना। को एक, एक सवाल यही पूछ रहे हैं, following compound does not exist, एकदम से दिमाग सारा घूम जाएगा यार, ऐसे कैसे बोल दिया यार, हमें कैसे पता चलेगा कौन सा कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता है। तो किसी कंपाउंड के एग्जिस्ट ना करने के बहुत सारे रीजन होते हैं यार। जैसे मान लो कोई उतना बॉन्ड ही ना बना पाए, जैसे N C L five exist करेगा क्या बताओ?
नो सर,
एन नहीं, क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन की कोवेलेंसी थी ना।
कोवेलेंसी पाँच नहीं है।
हाँ।
फिर बोलेगा कि क्या पी फॉस्फोरस तो पाँच बॉन्ड बनाता है, क्या पी एच फाइव एग्जिस्ट करेगा? P H five again no. D orbital contraction, D contraction botany में पढ़ा था, बोला था कि जो बेसिक कोवेलेंसी होती है, जो मिनिमम वाली होती है, उससे कोई बॉन्ड बना लेता है, लेकिन अगर जो उससे ज्यादा कोवेलेंसी यूज करनी है तो आपको डी का इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा और डी के इलेक्ट्रॉन में भेजना पड़ेगा, उसको ज्यादा एक्साइटेशन कराना पड़ेगा।
Yes sir.
ज्यादा एक्साइटेशन कराने के लिए जो इलेक्ट्रॉन एटम होना चाहिए ना, जो बॉन्ड बनाने आए, उसकी एनर्जी बहुत ज्यादा हो, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा होना चाहिए, वो इलेक्ट्रॉन खींच के लेके आए डी में और बोले मैं बॉन्ड बनाऊँगा तुम्हारे साथ, तब बॉन्ड बन सकता है। यानी कि जो नेबरिंग एटम होना चाहिए that must be more electronegative than the central atom, alright. तो इसीलिए फॉस्फोरस के साथ देखो कहेगा पी एच थ्री एग्जिस्ट, बोलेगा P C L three exist, P C L five exist, P H three exist but P H five does not exist, why?
समझ आ गया reason?
Yes sir.
D orbital contraction.
अच्छा।
<laughs> भूल गया तुम लोग? तो वहाँ से एग्जिस्टेंस नॉन एग्जिस्टेंस, कोवैलेंसी से एग्जिस्टेंस नॉन एग्जिस्टेंस, एंड एक बार यहाँ से भी एग्जिस्टेंस नॉन एग्जिस्टेंस। तो ऐसे सवाल बिल्कुल बन सकते हैं कि कौन सा कंपाउंड एग्जिस्ट करेगा, कौन सा कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्या ये बात आपके भेजे तक गई या फिर बस यूँ ही?
आ गया सर।
हाँ भाई, सभी को आया समझ में?
Yes sir.
Okay बच्चे, चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हो, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हो। इसी में बिस्मथ के साथ एक और कहानी है कि B I C L five and B I B R five ये भी एग्जिस्ट नहीं करते हैं, दे डज नॉट एग्जिस्ट। लेकिन B I I five exist कर जाता है। इसका रीजन क्या है बेटा? ये कंपाउंड क्या होता है बताओ? Ionic.
Ionic.
B I I five, sorry, ये कंपाउंड आयोनिक होता है इसलिए एग्जिस्ट करता है। अब तो आपके मन में जरूर सवाल आएगा कि सर ये, अ, कैसे एग्जिस्ट कर गया? Because देखो यहाँ पे क्या है ना कि वो दोनों पे डिपेंड करता है। ऐसा नहीं है कि सीएल और बीआर देना ही नहीं चाहते, देना तो चाहते हैं, लेकिन बहुत एग्रेसिवली नहीं देना चाह रहे हैं। लेकिन अगर लेने वाला बहुत एग्रेसिव हो जाए, बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव, तो देना तो पड़ ही जाएगा, हाँ है ना। तो बिस्मथ का क्या प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, बहुत मैक्सिमम है, मैक्सिमम प्लस फाइव बहुत ज्यादा हाई, बहुत ज्यादा पॉजिटिव चार्ज है, इसीलिए सीएल और बीआर से वो इलेक्ट्रॉन निकाल लेता है। और B I C L five and B I I B R B R five, B I B R five भी एग्जिस्ट बोलो नहीं करेंगे। ठीक है भाई, नोट कर लीजिए इस बात को। अब एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ आपसे, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अगेन, ये सब अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, आपको मजा आएगा। आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन में oxidation state of G S, oxidation state of gallium in GaCl2। GaCl2 में गैलियम की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी बताइए। चलिए आंसर दीजिए। What is the oxidation state of gallium in GaCl2? Tell me. हाँ हाँ बोल दो यार।
अरे इतना समय थोड़ी लगता है, ये तो सिंपल सा आंसर है, क्या आएगा? अच्छा जो सोच रहे हो वही बोल दो। हाँ भाई तिवारी जी क्लास में नहीं है क्या आज? हाँ भाई करण, क्या आएगा आंसर? अरे आवाज नहीं आ रही क्या मेरी? हेलो अलीशा,
Yes sir.
क्या आएगा आंसर? ऑनलाइन क्लास भी बहुत सही होती है। नहीं जवाब दे रहे हैं। हाँ भाई कोई बोल रहा था, श्रद्धा बोलो जरा।
सर मे बी वन और थ्री क्योंकि टू पॉसिबल नहीं लग रहा है।
यहाँ से तो लग रहा है प्लस टू ही होगा, है ना?
हाँ बट वो कंप्लीटली एक्यूरेट नहीं होगा शायद।
यस, यही मैं सुनना चाह रहा था, थॉट सुनना चाह रहा था। भाई प्लस टू तो दिख रहा है बट प्लस टू होता ही नहीं है। अब इसका रीजन क्या है, प्लस टू क्यों नहीं होता है ये? ये प्लस टू क्यों नहीं होता है, इसके पीछे का रीजन क्या है भाई? तो इसके पीछे का रीजन ही बहुत ही क्लियर है, इतना मुश्किल रीजन नहीं है कि आपको समझ में ना आए। <laughs> इसके पीछे का रीजन यही है यहाँ पे कि भैया गैलियम तो सर ने कहा, आपने कहा था या तो गैलियम है ना, या तो प्लस वन में होगा या प्लस थ्री में होगा, प्लस टू जैसी बात ही नहीं होती यहाँ पे, हाँ है ना?
हम्म यस सर।
तो जब <laughs> ये बात ही नहीं होगी तो फिर एग्जिस्टेंस की बात कैसे आ गई? तो ये इसीलिए सवाल बना, वरना इतने सवाल में था ही क्या, ऑक्सीडेशन स्टेट पूछने में क्या थी भाई इसका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंस इसकी इसलिए बढ़ गई। तो एक्चुअली में ये जो फॉर्मूला है ना, ये इंपेरिकल फॉर्मूला है, ये इंपेरिकल फॉर्मूला होता है, और एम्पेरिकल फॉर्मूला से आप आंसर नहीं बताएँगे। इसका कायदे का जो मॉलिक्यूलर ऐसे ही देगा, आप मत सोचना कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देगा, ऐसे ही देगा। इसका जो कायदे से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो एग्जिस्ट करता है कंपाउंड, वो होता है ये gallium N G A C L four, ये ऐसे होता है G A ji A C L four, ऐसा होता है ये। और ऐसे में आप ध्यान से देखेंगे तो एक गैलियम यहाँ प्लस थ्री में होता है, अगर ये प्लस थ्री में होगा तो यहाँ चार माइनस है, चार माइनस तीन पॉजिटिव, तो ओवरऑल पे माइनस वन आ जाएगा, तो ओवरऑल कॉम्प्लेक्स के अंदर माइनस वन, तो इसके ऊपर आ जाएगा प्लस वन। तो कौन कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जिस्ट कर रही है, प्लस वन भी है और प्लस थ्री भी, तो दोनों आंसर जाएगा इसका, plus one and plus three both. बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन बच्चे।
बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। हाँ भाई, कुछ पल्ले पड़ा? please Focus करिए इस क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है।
Yes sir.
बस एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिए, बस एक बार रिवाइज कर लीजिएगा गाइस। आइए एक छोटी सी बात और मैं आपसे करता हूँ, यहाँ आते हैं, इसमें ध्यान से देखो तो थोड़ा सा ना मतलब बुद्धि का प्रयोग करना तब समझ में आएगा गाइस। आप जैसे जैसे नीचे आ रहे हो वैसे वैसे, जैसे आप यहाँ पे आए ना वैसे डी ऑर्बिटल आ गई, यहाँ पे आए और डी ऑर्बिटल आई, यहाँ पे आए एफ ऑर्बिटल आ गई, और एफ ऑर्बिटल के आते ही कौन धीरे धीरे इन सब पे लोड बढ़ेगा, धीरे धीरे जैसे जैसे डी एफ आने लगेगी ना वैसे वैसे न्यूक्लियस का, न्यूक्लियस का इफेक्ट आउटर इलेक्ट्रॉन पे बढ़ने लगेगा, और जब इफेक्ट बढ़ेगा आउटर इलेक्ट्रॉन पे तो वो कोशिश करेगा कि वो इलेक्ट्रॉन निकले ना वहां से, वो कोशिश करेंगे कि कम से कम इलेक्ट्रॉन उनसे निकले। वो अलग बात है कि अगर जो आप ध्यान से देखें तो इन सभी में हायर वाला स्टेबल होता है, यहाँ पे आके एफ इतना भयंकर डोमिनेट करता है कि लोअर वाला स्टेबल होता है। लेकिन जैसे धीरे धीरे आप देखें तो धीरे धीरे ऊपर से जैसे आप नीचे आ रहे हैं वैसे वैसे जरा समझना, प्लस वन में ये है, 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 प्लस वन में ये है। जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आ रहे हैं प्लस वन को सपोर्ट मिल रहा है या अपोज मिल रहा है, अपोज हो रहा है प्लस वन का। एटम चाह रहा है प्लस वन में रहना या वो चाह रहा नहीं प्लस थ्री में ही रहेंगे। जैसे जैसे आप यहां से ऊपर से नीचे आ रहे हैं सोच के देखो, रहना चाह रहा है because D orbital contraction, यहाँ पे डी, दो दो बार डी और यहाँ पे डी एफ सब आ गए, सब चाह रहा है कि इलेक्ट्रॉन जाए ना, तो प्लस वन में रहने की टेंडेंसी बढ़ रही है ऊपर से नीचे।
प्लस वन में रहना चाहिए,
यहाँ भी आप ऊपर से नीचे देखें तो प्लस टू में रहने की टेंडेंसी धीरे धीरे बढ़ रही है, यहाँ से प्लस थ्री में रहने की टेंडेंसी बढ़ रही है। यानी ऊपर से नीचे अगर जो आप आए तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में रहने की टेंडेंसी बढ़ रही है या घट रही है?
बढ़ रही है।
बढ़ रही है। और अगर जो नीचे से ऊपर जाए आप तो higher oxidation state, higher oxidation state की टेंडेंसी बढ़ेगी।
तो higher oxidation state में
बोलो हाँ या ना? बोलो यार। बस इसी बात को मैं चाहता हूं आप लिख लें यहां पे, in case of P block element लिखिए, in P block element, in case of P block elements down the group, due down the group, down the group, down the group, lower oxidation state is what? More stable or less stable? Down the group, yes, lower oxidation state is more stable. और higher oxidation state, higher oxidation state less stable. Down the group higher oxidation state is less stable. हाँ जी, तो समझ में आया नहीं आया? तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, स्टेबिलिटी ऑफ डाईहेलाइड्स, डाईहेलाइड्स की स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या आ जाएगा? देखना, कार्बन के साथ C X two, carbon, silicon, germanium, tin, lead, और स्टेबिलिटी ऑफ टेट्राहेलाइड यानी कि C X four, S I X four, G E X four, S N X four, P B X. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछ लेगा मेंस में। बताओ यार,
पहले वाले में इंक्रीजिंग, दूसरे में डिक्रीजिंग।
प्लस टू है और प्लस टू आपको पता है डाउन द ग्रुप क्या होते हैं, प्लस टू वाले बढ़ते हैं, तो पहले वाले में क्या आ जाएगा, इंक्रीजिंग आएगा स्टेबिलिटी, और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट घटते हैं तो इसकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर अलग जाए, उलट जाएगा। हाँ भाई, बुद्धि काम कर रही है अभी, प्लीज नोट करें, ठीक है, ऐसा रहेगा सीन। सो, आज हमने एग्जिस्टेंस और नॉन एग्जिस्टेंस की बात करी with the help of inert pair effect and Fajans rule के बेसिस पे हमने कलर ऑफ आयनिक कंपाउंड को समझाया। सॉल्युबिलिटी पे बात करी हम लोगों ने कुछ कुछ। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे थर्मल स्टेबिलिटी पे of carbonates, nitrates, sulphate and bicarbonates, ठीक है। इनके थर्मल स्टेबिलिटी बात करेंगे, स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या आएगा पहली बात, और दूसरी बात हम लोग चर्चा करेंगे कि इन पे हीट करने से क्या होता है, हीटिंग इफेक्ट क्या होता है, ड्राई हीट टेस्ट कहते हैं इसको। सबके हीटिंग से क्या क्या आंसर आएगा, क्या रिएक्शन क्या होगी उस, और कोशिश करेंगे अगर जो समय मिला तो थोड़ा और आगे बढ़ेंगे, और आगे बढ़ते बढ़ते हम लोग धीरे धीरे ब्राउन रिंग टेस्ट वगैरह भी पढ़ेंगे उनकी, उनके रिएक्शंस को। ऑलराइट, सो आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। See you in the next class. Thank you very much.
Thank you sir.
Thank you.
Thank you sir.
Thank you sir.